हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Q-Series Relay के बारे में बताने जा रहा हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे पास एक क्यू सीरीज़ का relay है और ये जो आपको कॉपर के जैसे दिख रहे हैं, ये कॉन्टैक्ट होते हैं। ऊपर वाला हमेशा आर्मेचर होता है और नीचे वाला कॉन्टैक्ट होता है। ये दो कोडिंग पिन्स होते हैं। हर relay की कोडिंग पिन्स अलग-अलग होती है ताकि ये relay के बेस में आसानी से फिट हो सके। ऊपर वाला A1, नीचे वाला A2। इसी तरह नीचे देखेंगे तो A3, A4 हो जाएगा, फिर A5, A6, A7, A8। उसी तरह उसके बगल वाला कॉलम B का कॉलम होगा, फिर C का कॉलम होगा और फिर D का कॉलम होगा। और नीचे वाले जो दोनों होंगे वो R1 और R2 होंगे, जिस पे सप्लाई दी जाएगी। एक relay बिल्कुल एक आपके घर में यूज होने वाले स्विच के जैसा ही काम करता है। जैसे ही ये दोनों कॉन्टैक्ट आपस में टच हो जाएंगे तो इस कॉन्टैक्ट से जो चीज़ जुड़ी होगी वो ऑन हो जाएगी। जैसे आप स्विच दबाते हैं तो बल्ब ऑन हो जाती है, उसी तरह इस कॉन्टैक्ट से जो चीज़ जुड़ी होगी वो ऑन हो जाएगी, बिल्कुल एक स्विच के जैसे ही। जैसे ही R1 R2 पर इस relay की रेटिंग वोल्टेज अप्लाई की जाती है या किसी तरह से पहुंचता है तो इसके फ्रंट या बैक कॉन्टैक्ट बनते हैं। और जैसे ही मान लीजिए फ्रंट कॉन्टैक्ट बनता है तो इसके फ्रंट कॉन्टैक्ट से जितने भी सर्किट कनेक्ट होंगे वो ऑन हो जाएंगे और बैक कॉन्टैक्ट वाले ऑफ हो जाएंगे। एक केस ऐसा भी होगा कि कुछ सर्किट बैक कॉन्टैक्ट से कनेक्ट होंगे तो उनको ऑन मान लिया जाएगा और फ्रंट कॉन्टैक्ट वाले को ऑफ मान लिया जाएगा। अब इसका साइड व्यू देखिए तो जो कार्बन वाला हिस्सा होता है उसको आर्मेचर कहते हैं और जो नीचे वाला मेटल वाला हिस्सा होता है वो कॉन्टैक्ट होता है। अगर ये कार्बन और मेटल टच हैं तो उसको एक कॉन्टैक्ट गिना जाएगा। तो यहाँ पर आप देखते हैं, देख सकते हैं कि ऊपर वाले सारे ओपन हैं तो उसको फ्रंट कॉन्टैक्ट कहा जाएगा और कार्बन और मेटल जहाँ जहाँ पर चिपका हुआ रहेगा उसको बैक कॉन्टैक्ट कहा जाता है। ये एक एट एफ एट बी की relay है। Relay कई प्रकार की आती हैं, इसमें अलग-अलग फ्रंट और बैक कॉन्टैक्ट होते हैं। यहाँ पर इसका ओम लिखा हुआ है और टर्न लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए एक बार फिर से साइड व्यू, जो जो कार्बन और मेटल टच हैं वो बैक कॉन्टैक्ट में काउंट हो रहे हैं और जो अभी ओपन है वो फ्रंट कॉन्टैक्ट होंगे। जब सप्लाई दी जाएगी तो वो टच हो जाएंगे, वो फ्रंट कॉन्टैक्ट मेक हो जाएगा और बैक कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा। तो ज़्यादा कुछ relay में होता नहीं है, बस एक relay से दूसरे relay को प्रूफ कराई जाती है और ये तब तक कराया जाता है जब तक कि अपना अप्रोप्रिएट रिजल्ट ना मिल जाए।
अगर हम लोग मैनुअल स्विच लगाते तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाती, इसलिए relay को बनाया गया कि एक एक सप्लाई देने से कई सारे स्विच एक साथ ऑन हो जाए। यही काम करता है relay. हम लोग को मैनुअली नहीं करना पड़ता है, कहीं से सप्लाई ला के इसके appropriate rating voltage R1 R2 पे पहुंच जाती है और ये अपना काम करने लगता है बिल्कुल एक स्विच के जैसा ही। तो यही है relay के बारे में। मेरे पास अभी ट्वेल्व एफ फोर बी की एक relay है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके कॉन्टैक्ट हैं। अब इसमें भी A one, A two, A three, A four होंगे, आर वन, are to होगा और कोडिंग पिन होगा, लेकिन इसकी coding pin eight F eight B से बिल्कुल अलग है।